नमस्ते, इन खबर देख रहे हैं। अगर ये स्क्रीन पे आप तस्वीरें देख रहे होंगे, अभिनव अरोरा हैं, इधर लॉरेंस बिश्नोई। ये क्या कहानी है विस्तार से समझते हैं, लेकिन उसके पहले अगर अभिनव अरोरा के बारे में जानना चाहेंगे तो अगर आप रील रील्स वगैरह देखते हैं या सोशल मीडिया का यूज करते होंगे तो स्क्रॉल करते हुए कहीं ना कहीं अभिनव अरोरा का वीडियो दिख गया होगा। हाल ही में रामभद्राचार्य जी के मंच से एक वीडियो आता है जिसमें रामभद्राचार्य जी महाराज अभिनव अरोरा को बोलते हैं कि आप मंच से उतर जाइए, क्योंकि मंच की कोई मर्यादा होती है जहां पर जो अभिनव अरोरा हैं वो कुछ नारे लगा देते हैं। उसके बाद से रामभद्राचार्य जी महाराज उनको स्टेज से उतरने के लिए कहते हैं, जिसके बाद से लगातार अभिनव अरोरा लाइमलाइट में रहते हैं। कुछ लोग ट्रोल भी करते हैं, कुछ लोग उनके पक्ष में बातें करते हैं। लेकिन कल यानी कि 28 तारीख को एक खबर आती है, अभिनव अरोरा की मां जो है ज्योति अरोरा, उनकी तरफ से एक वीडियो आता है एनआई पर, और उनका कहना है कि लॉरेंस बिश्नोई, जिनकी चर्चा भी हाल ही में हुई हत्या, बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद से लगातार चर्चा पे है लॉरेंस बिश्नोई, फिर वो चाहे सलमान खान की बात करें, पप्पू यादव की बात करें, फिर या करणी सेना के शेखावत जी उनकी बात करें, तो लगातार उनको धमकी मिल रही थी उनको मारने की। जिसके बाद से एक खबर ये आती है कल कि अभिनव अरोरा की जो माँ है ज्योति अरोरा, वो इस बात का जिक्र करती हैं कि कल लगभग साढ़े तीन बजे अभिनव अरोरा की मां बताती हैं कि लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप की तरफ से एक कॉल आता है जिसे वो रिसीव नहीं कर पाती, जिसके बाद से उन्हें व्हाट्सएप पर एक मैसेज आता है कि अभिनव अरोरा को मार दिया जाएगा। जिसके बाद से एनआई पर एक वीडियो आता है ज्योति अरोरा का, वो बताती हैं कि लॉरेंस बिश्नोई की तरफ से धमकी दी गई अभिनव अरोरा को मारने के लिए, क्योंकि लगातार लाइमलाइट में बने हुए थे अभिनव अरोरा और उनको धमकी दी जा रही थी। जिसके बाद से अब अभिनव अरोरा की माँ जो ज्योति अरोरा है, उन्होंने पुलिस विभाग में इसकी शिकायत दर्ज करवाई है, साथ ही सिक्योरिटी की मांग भी की है, क्योंकि उनके बेटे जो अभिनव अरोरा हैं उन्हें जान की खत, जान का खतरा भी है। इसके पहले एक खबर ये भी आती है कि अभिनव अरोरा ने मथुरा के कोर्ट में, जो जिला कोर्ट होता है, वहां पे एक कहीं ना कहीं एक मुकदमा दर्ज करवाया है, जिसमें लगभग 80 यूट्यूब चैनल के ऐसे लिंक हैं जिसपे उन्होंने इस बात का दावा किया है कि जो कुछ तथ्य अभी सामने आ रहे थे रामभद्राचार्य जी महाराज को लेकर या फिर उनको उनसे संबंधित लेकर, तो कहीं ना कहीं गलत तरीके से पेश किए जा रहे थे। उसके बाद से उन्होंने लगभग 80 यूट्यूब चैनलों के लिंक पर लिंक वहां पे सबमिट किए हैं। इसके अलावा चैनलों पर मुकदमा भी दर्ज करवाया है। लेकिन सवाल ये उठता है कि जब से बाबा सिद्दीकी की हत्या हुई, लॉरेंस बिश्नोई कहीं ना कहीं चर्चा पे बने हुए हैं, फिर वो चाहे सलमान खान की बात कर लें, Raj Shekhawat की बात कर लें या फिर पप्पू यादव की बात करें, लगातार इन लोगों का कहना था कि कहीं ना कहीं धमकी मिल रही है। लेकिन पप्पू यादव की पहले बात कर ले तो पप्पू यादव की तरफ से बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद से एक ट्वीट किया जाता है, जिसमें ट्वीट में अगर ट्वीट पढ़ के बताऊं तो उसमें यह लिखा जाता है कि यह यह देश है, यह हिजड़ों की फौज नहीं है। एक अपराधी जेल में बैठे चुनौती दे लोगों को मार रहा है, सब मूक दर्शक बने हैं, कभी मूसेवाला, कभी करणी सेना के मुखिया, और अब एक उद्योगपति राजनेता को मरवा डाला। कानून अनुमति दे तो 24 घंटे में इस लॉरेंस बिश्नोई जैसे दो टके के अपराधी के पूरे नेटवर्क को खत्म कर दूंगा। तो ये कहीं ना कहीं पप्पू यादव एक ट्वीट करते हैं लॉरेंस बिश्नोई को लेकर, और एक प्रकार से धमकी होती है लॉरेंस बिश्नोई का कि ये दो टके के लोग हैं जो लगातार धमकी दे रहे हैं और एक बड़े बिजनेसमैन, एक बड़े राजनीतिज्ञ जो थे बाबा सिद्दीकी, उनकी हत्या करवा देते हैं, तो ऐसे लोगों को मैं भाव नहीं देता हूं। लेकिन कुछ ही दिन बाद एक कहीं ना कहीं ट्वीट आता है और एक प्रेस रिलीज जारी होता है papu yadav की तरफ से, जिसमें कहीं ना कहीं papu yadav सिक्योरिटी की मांग करते हैं, गृह मंत्रालय को एक चिट्ठी लिखते हैं कि उनके जान को खतरा है और लगातार lawrence bishnoi की तरफ से धमकी मिल रही है कि उन्हें जान से मार दिया जाएगा। जिसके बाद से papu yadav की दो जो चिट्ठी लिखते हैं, पहले वाई कैटेगरी की सिक्योरिटी की मांग करते हैं, उसका जेड सिक्योरिटी की मांग करते हैं और लगातार ये भी कह रहे थे कि बिहार में कोई भी कार्यक्रम हो तो इन सिक्योरिटी के बावजूद हमको जो बिहार पुलिस है उसके भी सुरक्षा दी जाए। इसके अलावा बात करें तो क्षत्रिय करणी सेना के प्रमुख Raj Shekhawat हैं, उन्होंने भी अभी हाल ही में कम lawrence bishnoi को लेकर एक कहीं ना कहीं ट्वीट किया था और मीडिया में भी बातें की थी कि लगभग एक करोड़ ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपए का इनाम रखते हैं, अगर कोई पुलिस वाला इनकाउंटर कर देता है तो उन्हें ये रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा उस पुलिस वाले के परिवार को सुरक्षा भी करणी सेना की तरफ से दी जाएगी। लेकिन जब ये मामला तूल पकड़ने लगता है, lawrence bishnoi के गैंग के पास ये खबर जाती है, तो कहीं ना कहीं फिर Raj Shekhawat का एक बयान और आता है। वो एक इंटरव्यू को, एक चैनल को इंटरव्यू देते हैं और उसमें इस बात का जिक्र करते हैं कि lawrence bishnoi gang की तरफ से उनको धमकी दी गई है और इस बात की भी पुष्टि करते हैं कि बिहार के ओसामा खान नाम से एक शख्स है जो कि करणी सेना के जो ये अध्यक्ष हैं उनके प्रमुख भी बता, मतलब अनुयायी भी बताया जाए Raj Shekhawat के, उसको लगभग डेढ़ करोड़ रुपए की कहीं ना कहीं फिरौती दी जाती है कि अगर आप Raj Shekhawat की हत्या कर देते हैं तो lawrence bishnoi की तरफ से ये पैसे दिए जाएंगे। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये तीनों, तीनों मुद्दे जो चर्चा में हैं, अभिनव अरोड़ा का देख लिया जाए, Raj Shekhawat जी का देख लिया जाए या फिर papu yadav जो हैं, ये तीनों लोग पहले papu yadav की बात कर Raj Shekhawat पहले धमकी देते हैं lawrence bishnoi को, उसके बाद जब lawrence bishnoi की तरफ से पलटवार होता है तो कहीं ना कहीं सुरक्षा की मांग करते हैं। लेकिन इस पूरे मामले में आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। धन्यवाद।